ये इतना सुंदर प्रकृति के सिद्धांत हैं, अगर आप उस तक मैसेज पहुंचा सको तो उसी क्षण आपको हेल्प आनी शुरू हो जाती है। अब फॉरेनर्स के पास मशीनें हैं, उनको सिद्धों का ज्ञान नहीं, कुछ वो सीख के गए भारत में और वो बड़े ऑनेस्ट हैं, वो कहते हैं ये सब हमने इंडियन गुरु से सीखा है और डेवलप किया है, and we are so fashionable. हम कहते हैं हम भी उस रॉबर्ट जॉनसन से सीख के आए हैं ये ज्ञान, जबकि हम भी जब वो इंडिया में आके गुरु से सीख सकता है, हमारे को भी सीख लेना ही चाहिए, क्योंकि जो संस्कार तुम्हारे पास हैं, जितना ज्यादा तुम सीख सकते हो वो नहीं सीख सकते। उन्होंने इस चीज को स्टडी किया और उन्होंने कहा कि वो इंपल्सेस, जो ब्रेन इंपल्सेस हैं, उसको हम अगर रिड्यूस करें, रिलैक्स करके, उनको तो एक ही चीज आती, ध्यान का मतलब रिलैक्सेशन, ध्यान का मतलब टेंशन रिलीज, और जब ध्यान का मतलब रिलैक्सेशन, अगर रिलैक्स जब होता है आदमी तो वो 20 स्पंदन से 7 वाइब्रेशंस तक पहुंच जाता है। Mind, it vibrates between 4 to 7 या 7 होगा, मुझे एग्जैक्ट गिनती नहीं पता। और उसको वो बोलते हैं alpha level, the mind level has reached to alpha level. और उस समय जो आप प्रार्थना करते हो at the stage of alpha, तो चांसेस हैं उसके फलीभूत होने के बहुत ज्यादा। लेकिन जब तुम sadhna करते हो, जब तुम शिव योग की sadhna करते हो, अल्फा is just relaxation, तुम तुरिया अवस्था में पहुंच जाते हो। तुम शिव योग की sadhna करते हुए तुरिया अवस्था में पहुंच जाते हो, उस यूनिवर्सल कॉन्शियसनेस के साथ एक हो जाते हो और वो वाइब्रेशंस बहुत कम हो जाती हैं। और एक स्टेज ऐसी आती जहां बिल्कुल शून्य हो जाती है, there is no vibrations, is a total stillness, total silence. और वो एक शून्य की अवस्था, जीरो अवस्था, शून्य यानी कि कोई स्पंदन ही नहीं है। उस समय आपका जो माइंड है और यूनिवर्सल माइंड वो एक हो जाता है। शिवयोग का ध्यान करते हुए जब शंभवी ध्यान करते हो, एक लेवल ऐसा आता है जब तुम और यूनिवर्सल माइंड, यूनिवर्सल इंटेलिजेंस वो एक हो जाती, क्योंकि वो भी शून्य है, यहां भी शून्य। You merge, you become one. और जो मैंने तुमको अब अभ्यास बार बार करवा रहा हूं, कॉन्शियसली लिखो डायरी में, तुम्हें चाहिए क्या, क्योंकि उस समय अगर कहूंगा तुम्हें चाहिए क्या तो तुम कहोगे अरे मेरे को क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए। अगर तुम्हें पता होगा तो उस समय तुम अगर उसको विजुअलाइज करना शुरू कर दोगे तो वो मटेरियलाइज होना शुरू कर देगी। और जो चीज तुम अपने जीवन में मटेरियलाइज करते हो तो जो वेदों की वाणी है, अहम ब्रह्मास्मि, मैं ही वो ब्रह्म हूं, मैं ही इस सृष्टि का रचयिता हूं। सृष्टि तो बाद की बात है, शुरुआत तो तुम अपने जीवन से करो। I am the creator of my own destiny.